वजन बढ़ाना है तो आज से ही आपको ये कुछ चीज़ें आयुर्वेद की हैं जो अपनी ज़िंदगी में ज़रूर ले आनी चाहिए। जी हाँ, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारे आदतें ही डिसाइड करती हैं कि हमारा शरीर, हमारा दिमाग या फिर हमारा भविष्य कैसे होगा। तो आदत, अब वजन बढ़ाना, कई सारे लोगों की ये समस्या है कि वजन नहीं बढ़ता, खास करके जो वात प्रकृति के लोग हैं उनके साथ ये समस्या होती है कि उनका शरीर बहुत पतला है, कृश है और बहुत सारे कर्म कांड सब कुछ करने के बाद भी वजन नहीं बढ़ रहा है। या आप भी दुबले पतले हैं, कमज़ोर हैं, या फिर आपका चेहरा अंदर घुसा हुआ है और लोग आपको कहते हैं कि भाई हड्डी ही बची है क्या शरीर में, तो ऐसे लोगों के लिए आयुर्वेद की संहिताओं में कुछ आदतें कही गई हैं। इन आदतों को आप अपना लीजिए और आपका शरीर पतले से पहलवान की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं कि वो क्या-क्या आदतें हैं। चरक संहिता में सबसे पहली आदत कही गई है जो वजन बढ़ाती है, ऐसे लोग जिन्हें वजन बढ़ाना है वो कहते हैं स्वप्न। जी हाँ, खान पान की चीज़ों की बात उन्होंने नहीं की, सबसे पहली जो आदत की बात उन्होंने की वो है स्वप्न, अर्थात भरपूर अच्छी नींद लेना। अब जो लोग पतले हैं उनके साथ ये समस्या है कि वो नींद ठीक से नहीं लेते, या ज़्यादातर हम ऐसे लोगों को पतला पाते हैं जो अति चिंता का स्वभाव है। जैसे कि हमने पहले एक वीडियो जो बनाया था ज़्यादा सोचने वालों के ऊपर, उसमें कहा था कि रसवाहिन्याम दुष्यंती चिंता नाम अति चिंतनात्, रस वह स्रोतस या रस धातु है वो खराब होती है ज़्यादा सोचने ज़्यादा चिंतन से। अब शरीर को पोषण देने का काम कौन करता है, तो आयुर्वेद के अनुसार शरीर को नरिशमेंट, पोषण ये सब देने का काम रस धातु का है। तो ज़्यादा टेंशन, ज़्यादा चिंता ले लेके आप अगर आपकी नींद खराब कर ली है तो आप मोटे नहीं होंगे। नींद का ये गुण है कि वो शरीर को पुष्टि देती है, बल देती है, इसलिए नींद इतनी इम्पॉर्टेंट है। तो अगर आपको वजन बढ़ाना है तो चैन से सुख की नींद लेना शुरू कर दीजिए और दिमागी जो खटपट है उसको कम कीजिए। ऐसे लोगों के लिए दिन में सोना भी बहुत अच्छा है। रात में तो नींद लेना अच्छा ही है, पर दिन में भी ज़रूर सोइए। कई लोग ऐसे हैं जो रात के समय मोबाइल ये सब में लगे रहते हैं और फिर सोचते हैं वज़न क्यों नहीं बढ़ रहा है। तो भाई आपको वज़न बढ़ाना है तो मोबाइल, टीवी, कंप्यूटर सबको साइड में रखो और सुख से सोना या चैन की नींद लेना शुरू कर दो। फिर दूसरी आदत वो कहते हैं प्रसन्नता, अर्थात खुश रहो, प्रसन्न रहो। अब यहाँ पर भी वजन बढ़ाने की जब वो बात कह रहे हैं तो उसमें उन्होंने ये नहीं कहा कि कुछ खाओ। पहली आदत कही नींद ले लो, फिर दूसरी आदत कहते हैं खुश रहो। तो अगर आप पतले हैं और टेंशन में हैं तो जो टेंशन है, चिंता है, वो मोटे लोगों के लिए अच्छा है। मोटे लोगों को काम है कि वो टेंशन ले, क्योंकि चिंता करने से वजन कम होता है। तो उसका जो अपोजिट है प्रसन्न रहो, खुश रहो, खुश रहने से वजन बढ़ता है। आपने लाफिंग बुद्धा की मूर्तियां तो देखी होगी। लाफिंग बुद्धा कौन है? वो हमेशा खुश रहते हैं, हंसते रहते हैं। इसलिए लाफिंग बुद्धा का आपने पेट देखा होगा, निकला है। तो आपको भी लाफिंग बुद्धा जैसे पेट तो शायद नहीं निकालना होगा, फिर भी वजन बढ़ाना है तो उसके लिए प्रसन्न रहना, खुश रहना ज़रूरी है। तो छोटी छोटी बातों में खुशियाँ ढूँढने की कोशिश कीजिए। जैसे कि एक खुशी तो यही आप पा सकते हैं कि आप पतले नहीं, आप स्लिम हैं, ये कह सकते हो आप। फिर वो तीसरी आदत कहते हैं कि सुख सैया, अच्छे से बिस्तर पे सो। जब आप सो रहे हो तो एक मज़े से एक चीज़ पे सो। अब सोते समय कई बार ऐसा होता है कि गद्दा ठीक नहीं है, तकिया ठीक नहीं है, या सोने के समय जो चीज़ें आपको चाहिए, हर एक का अलग अलग कंफर्ट जोन होता है, वो चीज़ नहीं मिली तो ठीक से नहीं नींद आती। इसलिए नींद अच्छे से लो। नींद अच्छे लेने के लिए बिस्तर अच्छा सा हो जिसमें सोने में आपको मज़ा आए। तो सुख सैया में गद्दे वद्दे पर आराम से सो, जिससे सोने से आपकी नींद बढ़े। चौथी आदत वो कहते हैं कि दुख पैदा करने वाली जितनी भी चीज़ है, दिमाग यहाँ की जो चीज़ें हैं उसको कम कर दो, क्योंकि आपकी सबसे ज़्यादा एनर्जी आपका शरीर नहीं खाता। आपके शरीर में सबसे ज़्यादा एनर्जी अगर कोई एक चीज़ खाती है तो वो आपका दिमाग है, ब्रेन है। इसलिए आप देखो, दिन भर काम करके आप उतना नहीं थकते जितना कि दो तीन बार अगर आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाओ तो ऐसे लगता है कि शरीर की पूरी एनर्जी चली गई। इसलिए आपको दिमागी जो चिंता, तनाव, बेचैनी, गुस्सा, स्ट्रेस, जो कुछ भी चीज़ें होती हैं उन्हें कम से कम करना, ऐसे कामों में कम पड़ना और सुख से रहना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब आजकल का तनाव, चिंता, बेचैनी, गुस्सा, ये सारी चीज़ें हैं वो खुद की ना हो के इंटरनेट में पैदा की हुई ज़्यादा है। जैसे कि आप आराम से खा पी के अपने घर पे बैठे हैं या अपने ऑफिस में आप काम कर रहे हैं, फिर आपने गलती से फेसबुक खोल लिया, उसमें कुछ चालू है कि क्रिकेट में ऐसे हो गया, पॉलिटिक्स में ये हो गया, वहाँ पर बम फट गया, उसने उसको वो बोल दिया, ये धर्म वाले ने वो कर दिया, उसने उसके ऊपर ऐसा कर दिया, उसने ये गाली दी, इसने ये स्टेटमेंट दिया। ये सारी की सारी चीज़ें आप अपने अंदर खा रहे हो। तनाव, चिंता, बेचैनी, ये सारी चीज़ें आप ले लेके अंदर भर रहे हो, ठीक। इसके बाद फिर आपने कुछ और व्हाट्सअप खोला, उस पर कुछ मैसेज आए कि ये मैसेज बारह लोग को फॉरवर्ड करो वरना आपके साथ ऐसा हो जाएगा, आपके घर में कोई ये मर जाएगा या बैड लक आ जाएगा। अब ये सारी की सारी चीज़ें आपने जब अपने दिमाग में भर के रखी हैं तो आपका दिमाग कहाँ से शांत होगा? और दिमाग शांत नहीं होगा तो चिंता चलेगी, चिंता से रस धातु क्षय होगा और आप हमेशा पतले ही बने रहेंगे, आपकी धातुएं ख़त्म होती जाएंगी। तो दिमाग को शांत रखो और दिमाग को शांत रखने के लिए आयुर्वेद में ध्यान करना, मेडिटेशन करना, ये जो मोबाइल नाम का ये ख़तरनाक जो अपनी चीज़ आपके हाथ में रखी है, अच्छी बुरी दोनों तरीके से यूज़ किया जा सकता है, उसे थोड़ी देर के लिए शांत रख के अपने आप को इम्पोर्टेंट दो तो उससे आपका ज़्यादा तेज़ी से वजन बढ़ेगा। फिर एक बहुत अच्छा शब्द आता है, व्यायाम, व्यवहार, विराम, अर्थात जो व्यायाम है, एक्सरसाइज है, उसे कम करना। अगर आप पतले व्यक्ति हैं, आपके शरीर में वैसे ही शरीर वीक है और ऐसे में अगर आप बहुत ज़्यादा शारीरिक एक्टिविटी करते हैं, एक्सरसाइजेज हैं वो सब तो करते ही हैं, उसके साथ साथ ही ऐसे कई सारे लोग हैं जो कि बेफालतू का उछल कूद भाग दौड़ करते रहते हैं, यहाँ वहाँ जंप मारना, कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी में लगे रहते हैं, तो उसे आप थोड़े से थोड़ा कम कीजिए, अर्थात थोड़ा आलसी बनना सीखो। ज़्यादातर ये वात वालों के साथ पाया जाता है। वात वाले ऐसे होते हैं कि हमेशा कुछ ना कुछ खटपट करने की उनकी आदत होती, उनका नेचर है, तो और वजन कम होने की समस्या भी उन्हीं के साथ ज़्यादा होती है। तो आप ऐसे कीजिए कि थोड़ा सा जो शारीरिक एक्टिविटी है, एक्सरसाइज है, व्यायाम है, ऐसी कोई भी चीज़ जो शरीर को थकाती है उसे थोड़ा कम कीजिए। अगला शब्द है व्यवहार। व्यवहार अर्थात मैथुन कर्म करना, सेक्स करना, हस्त मैथुन करना, ये सारी चीज़ें। अगर आप पतले हैं, वीक हैं और ऐसे में अगर आप ज़्यादा मैथुन करते हैं, सेक्स करते हैं, इससे ये होगा कि आपके शरीर की जो धातुएं हैं वो बहुत तेज़ी से क्षय होंगी और ऑलरेडी आप पतले शरीर के हैं, उसमें भी अगर आप धातु का क्षय करेंगे तो धातु का क्षय होने से आप और ज़्यादा पतले होते जाएंगे। या फिर आप कोई भी टॉनिक खा रहे हैं और आप अपनी धातु का क्षय कर रहे हैं तो आपका वजन नहीं बढ़ेगा। फिर एक और आदत वो कहते हैं प्रिय दर्शन। प्रिय दर्शन अर्थात अच्छी अच्छी चीज़ें देखिए, जिस चीज़ को देखने से आपको प्रसन्नता आती है, मज़ा आता है। अब सिंपल सी बात है, हर एक चीज़ लोगों की पसंद अलग-अलग होती है। कुछ लोग को हरियाली पसंद होती है, कुछ को फ्लावर्स पसंद होते हैं, कुछ को पानी, कुछ लोगों को बच्चे, कुछ लोगों को कलर, कुछ लोग को शांत बैठे रहना ही अच्छा लगता है। तो जो आपको प्रसन्नता लाता है, जो आपको मज़ा लाता है, वो सारी चीज़ें आप देखिए या वो सारी चीज़ें आप कीजिए। अब इतनी सारी आदत बताने के बाद आयुर्वेद में कहते हैं कि ये आदतें करेंगे तो ही वजन आपका बढ़ेगा। इतना बताने के बाद फिर वो आते हैं खान पान के ऊपर। बहुत बार हमें लगता है कि वजन कम है, खाने के लिए बताओ, कौन सा टॉनिक खा लूँ, कौन सी दवाई खा लूँ, कौन सा कुछ कर लूँ। ये सारी चीज़ें हमें कई बार लोग कमेंट में पूछते हैं या ज़्यादातर जो लोग पतले हैं उनके दिमाग में ये होता है। पर आयुर्वेद कहता है कि भाई खाना वाना तो दूर की बात है, पहले ये जो चीज़ें हैं, ठीक से सोना, मन को शांत रखना, प्रसन्न रहना, व्यायाम से बच के रहना, व्यवहार कर्म से दूर रहना, ये सारी चीज़ें अगर आप करो तब हम खाने पीने की कुछ चीज़ें बताते हैं, उसका आप पालन करो तो आपका वजन बढ़ना चालू होगा। वो कहते हैं कि आपको वजन बढ़ाना है तो जितनी नई चीज़ें हैं वो सब आपके लिए अच्छी है। नई चीज़ें अर्थात नव अन्नम, नव अन्नम, जितने भी अन्न हैं, जैसे कि जब गेहूं की फसल उगती है, चावल की फसल उगती है, ज्वार बाजरा ये सब उगता है, तो वो जो फसल आती है उसे उसी समय पे यूज़ करना। अर्थात चावल, गेहूं, मूंग, उड़द, दाल, ये सारी चीज़ें हैं वो उगने के एक साल के अंदर तक आयुर्वेद में नई मानी गई है और हैवी मानी गई है। तो जो सीज़न में चावल पैदा हुआ, वो जो नया चावल मार्केट में मिलता है उस चावल को आप बनाकर खाना चालू करो। जो मार्केट में नया गेहूं आता है वो वाला गेहूं खाओ। मार्केट में जो नई मूंग, उड़द, ये सारी चीज़ें हैं, ऐसे जो नए अन्न आते हैं उनको आप बनाकर खाएंगे तो वो सारे के सारी चीज़ें हमारे शरीर में ब्रह्मण करते हैं, वजन बढ़ाने का काम करते हैं। तो नया अन्न बनाकर खाइए। और उसके बाद वो कहते हैं नवमद्यम। नवमद्यम अर्थात नई जो शराब होती है उसका यूज़ करना चाहिए। क्या मैं दारू को बढ़ावा दे रहा हूँ? नहीं नहीं, आयुर्वेद की जो औषधियों के लिए जो मद्य बनाई जाती है, आयुर्वेदिक विधि से जो मद्य बनाई जाती है वो लेना, क्योंकि मद्य बुद्धि को शांत करने का काम करती है और सभी की सभी जो नई मद्य है वो पचने में भारी होती हैं, वजन बढ़ाने का काम करती हैं, तो वो लेना चाहिए। अगर आपको ये मद्यपान ये सब के झंझट में नहीं पड़ना है क्योंकि बाद में नशा भी होने लग जाता है, तो आयुर्वेद के जो आसव अरिष्ट है उसका आप सेवन कीजिए, आपको मद्य के सभी फायदे मिल जाएंगे बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। कौन कौन से आसव? तो बहुत सारे आसव अरिष्ट हैं। आप बलारिष्ट ले सकते हो, अश्वगंधा रिष्ट ले सकते हो, द्राक्षारिष्ट ले सकते हो, द्राक्षासव ले सकते हो। ऐसे कई सारे जो आसव अरिष्ट हैं वो आपके लिए जो सूटेबल हो उसमें से कोई एक चीज़ लेके अगर आप उसको पीना चालू करें 20 एम एल, 25 एम एल तक, तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है वजन बढ़ाने के लिए। शाकाहारी चीज़ों में मिल्क के जितने प्रोडक्ट हैं वो आप सभी के लिए बेस्ट है, खास करके दूध। दूध जो है वो वजन बढ़ाने वाला, कफ बढ़ाने वाला है। जन्म से जो साथ में है, पैदा होते ही हम दूध पीना चालू करते हैं और अंत तक दूध हमारे लिए सूटेबल है, तो दूध ले सकते हैं। कुछ लोग के डाउट है कि दूध तो इंसानों को नहीं पीना चाहिए, इंसान ही एकमात्र जानवर है जो दूध पीता है। आयुर्वेद के अनुसार आप दूध पी सकते हैं। इसके बारे में अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बताइए, हम उस बारे में आयुर्वेद की डिटेल वीडियो भी आपके लिए लेके आएंगे। दही बहुत अच्छा है वजन बढ़ाने के लिए। वेट गेन करना है तो दही आपको खाना चाहिए। आयुर्वेद में जो दही के नियम बताए हैं उसके अनुसार हमने वो वीडियोस डाले हैं, उसकी लिंक आपको शेयर कर देंगे। तो दही खाना कफ वर्धक है, मेदवर्धक है, फैट को बढ़ाता है, चर्बी बढ़ाता है। तो अगर आपको मोटा होना है तो हफ्ते में 2 या 3 बार दही ज़रूर खाइए, आंवला या फिर मूंग के साथ, ये आपके वेट गेन करने में बहुत मदद करेगा। दही को अगर आप मिश्री डालकर खाएंगे तो और अच्छा, क्योंकि मीठा दही और ज़्यादा आपका वजन गेन करता है। घी सर्वोत्तम है, आपके खाने में आप जितना Ghee ka prayog करेंगे वो आपको वजन बढ़ाने में मदद करेगा। घी का एक और ये है कि वो जिस चीज़ के साथ मिलता है उसके गुण को बढ़ा देता है। घी के बारे में हमने एक और वीडियो डाला है, उधार लो पर घी खाओ, उसमें घी की आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। तो वजन बढ़ाना है मोटा होना है, साथ ही दिमाग को भी शांत रखना है, क्योंकि कई बार होता है ठीक है वजन तो बढ़ाना है पर दिमाग नहीं शांत होता तो क्या करें। तो घी एक ऐसी चीज़ है जो आपका दिमाग भी शांत कर देगी और वजन भी बढ़ा देगी, टू इन वन फ़ायदा। और यही घी अगर आप दो दो बूंद नाक में डालेंगे तो दिमाग में जो चिंता, बेचैनी, तनाव है उसको शांत कर देगा। तो जैसे कि पहले आदतों में कहा गया था दिमाग शांत करो, उसमें घी मदद करेगा और खाने के पाचन में भी घी मदद करेगा। तो घी ज़रूर खाओ, भैंस का घी भी चलेगा। जिन लोगों को मोटा होना है उनके लिए तो भैंस का घी ही अच्छा है, बस देख लीजिए कि आप कितना उसको हजम कर सकते हैं। तो भैंस का दूध, भैंस का घी सबसे जल्दी वजन बढ़ाता है। फिर कहते हैं गन्ने के रस के जितने भी प्रोडक्ट हैं वो सब के सब आपके लिए अच्छे हैं। अर्थात गन्ना आप चबा चबा कर चूस चूस के खाइए, वो आपके लिए बहुत अच्छा है। गन्ने की जो राब बनती है, काकवी बनती है, फाड़ित बनता है, वो सारी चीज़ें, या नया गुड़ खाइए, खाते समय अपने खाने में गुड़ को रखिए और उस गुड़ का सेवन कीजिए, तो जो गुड़ है वो वज़न बढ़ाने वाली चीज़ों में मस्त है और नया जो गुड़ है वो और ज़्यादा वज़न आपका गेन करने में मदद करेगा। फिर कहते हैं सभी तरह के शाली धान्य, वो सारी जैसे चावल वावल वो सब हमने पहले ही बात कर ली। फिर वो कहते हैं कि उड़द, उड़द का विशेष रूप से आप यूज़ कीजिए क्योंकि उड़द मेदवर्धक है। इसको तो माश कहा जाता है, माश, अब वो षटकोण वाला श जो है, इसमें भी हमने वीडियो डाला है। तो जो जो भी चीज़ों का हम नाम ले रहे हैं, अगर आपको डिटेल चाहिए हो तो वो सारी की सारी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वो वीडियोस देख के उनके गुण जान सकते हैं। तो उड़द, उड़द के आप अब क्या क्या खा सकते हैं। उड़द का जो आटा होता है उसका आप हलवा बनाकर खा सकते हैं, उड़द की दाल खा सकते हैं, उड़द को घी में सेक कर दूध में डाल के खिचड़ी बनाकर खा सकते हैं। तो उड़द है वो शाकाहारी माश है, शाकाहारी लोग अगर वजन बढ़ाना है तो उनके लिए उड़द बेस्ट है। गुड़ के जितने प्रोडक्ट आप बना सकते हैं, गुड़ जितने फॉर्म में यूज़ कर सकते हो अपने भोजन में गुड़ का आप यूज़ कीजिए। अब इतनी सारी खान पान की चीज़ें बताने के बाद फिर वो आते हैं आयुर्वेदिक प्रोसीजर पे। चिकित्सा का उनका पैटर्न देखिए, पहले कहते हैं दिमाग शांत करो, फिर कुछ आदतें बोलते हैं खान पान की वो करो, और फिर आते हैं कि अब आयुर्वेद की कुछ चिकित्सा में आओ। उसमें जो बस्ती है वो सर्वश्रेष्ठ है। वेट कम होना, वजन कम होना, खासकर वात का जो गुण है उसके कारण, क्योंकि लघु जो गुण है वो वात और पित्त के पास है, तो बस्ती करना, खास करके तेल वाली जो स्निग्ध बस्तियां हैं वो लेना सबसे फास्ट वजन बढ़ाती है। एक और चीज़ है जैसे है जिसके साथ कि वो खाते हैं पर उनका अग्नि उतनी अच्छी नहीं है, तो अग्नि उतनी अच्छी ना होने के कारण वो ज़्यादा खा नहीं सकते, जो उड़द ये सब चीज़ें बताई। पर बस्ती एक ऐसी चीज़ है जिसमें अग्नि का कुछ काम ही नहीं पड़ता है, वो डायरेक्ट काम करती है। इसलिए आप 50 एम एल घी, 100 एम एल घी अगर नहीं पचा सकते तो 50 एम एल तेल का बस्ती लेना ये वात को तुरंत शांत करेगा और वेट गेन करने वाली सबसे बेस्ट चीज़ में से है, जो कि आप अपने नज़दीकी किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाके या नज़दीकी किसी भी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में ये करा सकते हैं। फिर कहते हैं तेल मालिश, अभ्यंग करो। अभ्यंग के बारे में आयुर्वेद में जैसे कहा गया है कि अभ्यंगम आचर्य नित्यम स जराश्रम वातः वातः, वात को कम करता है, बुढ़ापा रोकता है, दृष्टि प्रसादे सुपुष्ट आयु, आपके शरीर को बलवान बनाएगा, आप जब तक जिंदा है, स्किन अच्छे रखेगा, आंखें अच्छी रखेंगी, सुपुष्ट आयु, स्वप्न सुत्वक धार्यकृत, ऐसे बहुत सारे फायदे आयुर्वेद में कहे गए हैं। तो रोज तेल मालिश करना, खास करके तिल का तेल वजन बढ़ाने में बहुत अच्छा है वात वालों के लिए। गर्म नेचर के हैं तो उनके लिए नारियल अच्छा है। रोज स्नान से पहले शरीर पे तेल लगाना आप सीख जाओ। तेल मालिश वेट गेन करने की एक कमाल की दवा आयुर्वेद में कही गई है। फिर कहते हैं स्निग्ध उपटन करो, स्निग्ध चीज़ें लगाओ, जैसे कि शादी के पहले हल्दी नहीं लगाई जाती, बस वैसे ही स्निग्ध चीज़ों को जैसे उड़द का आटा पीस के उसे तेल में लगाकर लगाना, ये सारी चीज़ें हैं। या आयुर्वेद के कई सारे जो द्रव्य है, यष्टि मधु जैसे, उन सारी चीज़ों को उपटन करना, लगाना वजन बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। फिर आगे कहते हैं प्रतिदिन स्नान करो, भाई रोज स्नान करो, शुद्ध कपड़े, साफ सुथरे कपड़े पहनो, मन को शांत रखो। इसके बाद कहते हैं कि आयुर्वेद के रसायन औषधियाँ खाओ, टॉनिक खाओ, ऐसी दवाइयाँ जो वजन बढ़ाती हैं, जैसे कि च्यवनप्राश है, एक टॉप क्लास का हर जगह अवेलेबल टॉनिक है वजन बढ़ाने के लिए, या अश्वगंधा जैसा पाउडर जो दूध के साथ लिया जाए तो बहुत तेज़ी से वजन बढ़ाता है, शतावरी जैसे द्रव्य। तो ऐसी सारी चीज़ें आप आपके जो नेचर को सूट करें, नज़दीकी डॉक्टर से पूछ के ले सकते हैं आप। ऐसी चीज़ों का आप सेवन कीजिए। अगर आप ये सारी आदत, ये सारी चीज़ें करने के लिए तैयार हैं तो कहते हैं जो अति कृश है, जो सूखे से सूखा पतला कमज़ोर व्यक्ति है, वो भी मोटा होके अति बलवान या फिर ताकतवर बन जाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप करेंगे तब आपका वजन बहुत अच्छे से गेन होगा और आप भी हष्ट पुष्ट बलवान या पतले से पहलवान बन सकते हैं। पतलेपन को लेकर अगर आपकी कुछ डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। उस टॉपिक से जुड़े हुए हम वीडियोस आपके लिए लाके आपके सभी डाउट क्लियर करेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।